स्वास्य विवाग अपनी योईनाओं का भले ही लाग दावा करें और सुवदाओं के बारे में बताएं लेकिन जब भी कोई शिविर लगता है तो स्वास्य विवाग की पोल खुलने लगती है ऐसा ही मामला पन्ना जिले के शेहार नगर के सामुदाग स्वास्य केंदर में बड़ी लाफरवाई का मामला देखने को मिला है दूर दराज गाओं से नस्वंदी कराने आई महिलाओं को नस्वंदी ओप्रेशन के बाद एक पलंग भी नसीब नहीं हुआ याँ तक कि यहाँ पर महिलाओं को जानवरों की तरह एक कमले में एक साथ फर्ष पर लेटा दिया गया महिलाओं की संक्य दस बारा होती तो भी ठीक था लेकिन यहाँ पर तो 80 महिलाओं को एक साथ लेटा दिये गया ऐसी कड़कड़ाती ठंड में फर्ट पर लेटा ना क्या इस्पताल परबनन को चित था नसबंदी करा ने आई महिलाओं का कहना है कि हमारे ओप्रेशन के बाद हमें जमीन पर लेटा दिये गया ऐसी ठंड में कमल रोजाई भी नहीं दिये गए हम लोग अपने घरों से लेकर आए हैं और दवाई भी यहां पर नहीं मिल रही ओप्रेशन के बाद मरीजों के परिजनों को मेडिकल से दवा खरीदने के लिए परचा थामा दिया गया जब अमारी टीम ने यहां की प्रसासनिक अधिकारी आईडियम को इस बास से अबगत कराये तो उन्होंने कहा यह बात आपके मादियम से पता चली है हम इसकी जांच करवा कर जल्दी कारवाई करेंगे हम इसकी जांच कर दो फिए यहां कुर्छ यह ऐख। इसकी जाल वाई बात आपके मादियम को सुण कारेंगे वीडियो बना रहा हुगा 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 है अव हुगा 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 है। पन्ना से ग्राउंड रुपोर्टर सोरफ साहुगी रुपोर्ट